अब कौन सा समय होता है जब बच्चे को चाहिए दूध, वो कौन सा सिम्टम होता है, क्योंकि बच्चा तो खुद बोलने नहीं वाला, और कितनी देर तक वेट करना चाहिए या एक मिल्क प्रोडक्शन के बाद दूसरे मिल्क प्रोडक्शन तक वेट करना चाहिए, ये भी आप जानना चाहते होंगे। तो नीलम जी, हम आप तक ही आना चाहेंगे। कहते हैं जब बच्चा बहुत ज़ोर से रोने लगे तब उसे भूख लगी होगी, क्या ये सही सिग्नल होता है बच्चे को दूध पिलाने का, या फिर कोई एक टाइम डिसाइड है कि इतने आवर्स के बाद बच्चे को दूध पिलाना चाहिए?
देखिए, आज तो नहीं डिसाइडेड होता। आजकल कहते हैं कि या पहले भी होता था कि दूध जो है ऑन डिमांड दीजिए, जब बच्चे को भूख लगेगी तो बच्चा अपने आप डिमांड करेगा। लेकिन हाँ, रोने तक भी इंतज़ार नहीं करना चाहिए क्योंकि तब तक बच्चा बहुत इरिटेबल हो जाता है और फिर निपल्स पे बाइट कर सकता है। तो जो बच्चा भूखा होता है उसके कुछ साइन होते हैं, जैसे वो मुंह खोलता है, हर चीज़ को सक करने की कोशिश करता है, जब भी आप उसके पास जाएँ तो निपल को सक करने की कोशिश करता है या अपने हाथ को मुँह में ले जाकर उसको चूसता रहता है। ये सारे साइन होते हैं कि बच्चा भूखा है। उसके अलावा बच्चा रो सकता है, थोड़ा टैंट्रम थ्रो कर सकता है, तो उससे आप जानिए कि बच्चा भूखा है। अमूमन देखा गया है कि दो से तीन घंटे शुरुआत के दिनों में बच्चा थोड़ा फ्रिक्वेंटली फीड करता है क्योंकि दूध का अमाउंट भी कम होता है और बच्चा थोड़ा थक जाता है पीते पीते। लेकिन बाद के दिनों में तीन से चार घंटों में बच्चे को फीड की ज़रूरत पड़ती है और एक बच्चा बीस से तीस मिनट तक दूध लेता है। एक बार में दूध पीना शुरू करेगा तो बीस से तीस मिनट तक पिएगा, अमूमन तीन से चार घंटे में पिएगा, छः महीने के मतलब जब बड़ा बच्चा हो जाता है तब।